हाय गाइस, नमस्कार और आपका स्वागत है इस नए सीरीज में। और इसमें आज हम पार्ट थ्री में हैं और इसमें आज बनाने वाले हैं हम लोग डायलॉग बॉक्स। मतलब कि जब भी यूजर क्लिक करेगा अबाउट पर तो उसको डायलॉग शो होगा जिसमें हमारा सारा इन्फॉर्मेशन दिया रहेगा। जैसे देखिए आपको स्क्रीन में दिख रहा है किस तरह यूजर क्लिक कर रहा है और किस तरह वहाँ शो कर रहा है, उस तरह हम लोग डायलॉग बॉक्स बनाने वाले हैं ताकि यूजर्स को कोई भी तरह का खोजने में दिक्कत ना हो। तो सबसे पहले क्या करना है, देखिए ये हमारा रहा वेबसाइट जहाँ से हमको मिलेगा Source Code, जहाँ से कॉपी पेस्ट करना है। इन वेबसाइट का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, आप डायरेक्टली वहाँ से विजिट करके आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ सकते हो। उसके बाद इसके नीचे में देखिए यहाँ दिया हुआ है how to create an about dialog in Android Studio, उस पर क्लिक करना है। तो आपको जो यहाँ कॉपी पेस्ट करना है कोड को यहाँ पहुँचाएंगे हम। उसके बाद यहाँ देखिए कुछ दिया है, पहले बोला है कि डायलॉग बॉक्स क्रिएट करने पहले यहाँ आपको डायलॉग बैकग्राउंड बनाना पड़ेगा, वो भी ड्रॉबल फाइल के अंदर में। तो सबसे पहले हम लोग ये करते हैं, तो इसको यहाँ से सेलेक्ट करते हैं और कॉपी करते हैं। पहले चलते हैं प्रोजेक्ट में, इनका तो काम तो पार्ट टू में हो गया था, तो इसको हम हटाते हैं यहाँ से और सीधा चलते हैं यहाँ। और ये रहा हमारा ड्रॉबल, राइट क्लिक करते हैं, न्यू जाते हैं, लेते हैं ड्रॉबल रिसोर्स फाइल और जो हमने अभी कॉपी किया था उसको यहाँ पेस्ट कर देंगे डायलॉग बैकग्राउंड और इसको क्लिक करेंगे ओके। उसके बाद इसको नेविगेशन हटा देंगे यहाँ से। अब देखिए यहाँ एक ब्लैंक सिस्टम आ गया है। अब चलते हैं वापस वेबसाइट पर और यहाँ देखिए नीचे में दिया हुआ कोड, इस कोड को आपको पूरा कंप्लीट कॉपी करना है और हमारे इस प्रोजेक्ट में डायरेक्टली इसको अल्ट कंट्रोल ए दबाना है, ऑल सेलेक्ट करना है और डायरेक्ट कंट्रोल भी पेस्ट कर देना, मतलब कि कम्प्लीटली रिप्लेस करना है। तो देखिए जैसे हमने पेस्ट किया, यहाँ देखिए बगल में आपको यहाँ एक बैकग्राउंड दिखने लगा। तो इसका काम हमारे पास कंप्लीट हो गया। अब यहाँ इसको कट करते हैं। अब इस वेबसाइट में बता रहा है कि आपको अब क्लिक करना पड़ेगा, एक बनाना पड़ेगा नया फाइल जो कि रिसोर्स फाइल के अंदर में लेआउट के अंदर में रहेगा। तो यहाँ क्या करना है, ये देखिए डायलॉग अबाउट इस फाइल का नाम रहेगा, तो इसको सबसे पहले हम लोग कॉपी करते हैं और यहाँ आते हैं। ये देखिए यहाँ दिखा रहा है रिसोर्स, इसके अंदर ड्रॉवल भी है, एनिमेशन भी है, लेआउट है। लेआउट के अंदर में राइट क्लिक करना है और न्यू लेआउट रिसोर्स पर जाना है और जो भी हमने कॉपी किया था उसको पेस्ट कर देना है। जो मतलब कि ये हमारा फाइल का नाम यही रहेगा डायलॉग अबाउट, इसको आप ओके क्लिक कर देंगे। उसके बाद इस नेविगेशन को हटा देंगे और यहाँ से ले आएंगे स्प्लिट पर। अब देखिए यहाँ डिफ़ॉल्ट में मिलता है कांस्टेंट लेआउट, तो यहाँ करना है हमको रिलेटिव लेआउट और उसके लिए सीधा रिलेटिव लेआउट। इतना होने के बाद आपको वापस चलते हैं वेबसाइट पर और यहाँ बोल रहा है कि रिलेटिव लेआउट क्रिएट करेंगे तो उसमें उसका जो मार्जिन रहेगा, विथ रहेगा three D P, height wrap content रहेगा और ग्रेविटी लेआउट रहेगा। तो सीधा करते क्या, इसको डायरेक्ट यहीं से कॉपी करते हैं, ज़्यादा टाइप करने की जरूरत नहीं पड़ेगा हम लोग को। और इसी के अंदर हम लोग यहाँ देते हैं पेस्ट कर। उसके बाद देखिए यहाँ डबल डबल है इसलिए एक दिखा रहा है एरर, तो इसको सबसे, सबसे पहले जो डिफ़ॉल्ट मिला था उसको हटाते हैं और हाइट जो यहाँ इसको है इसको भी देते हैं हटा, एरर सॉल्व हो गया। देखिए इतना होने के बाद देखिए यहाँ आपके सामने यहाँ एक लाइन दिखेगा इस लेआउट में। चलते हैं वापस वेबसाइट पर और यहाँ बोल रहा है कि आप रिलेटिव लेआउट के अंदर में आपको एक लीनियर लेआउट बनाना है, तो सीधा कॉपी करते हैं और इसके अंदर में यहाँ इसको पेस्ट कर देते हैं। ये हमारा पेस्ट हो गया। अब यहाँ बोल रहा है कि आपको बहुत सारे चीज़ यहाँ लेना है, about version name, developer name, description, view, email, your email है। तो यहाँ क्या करना है, देखिए नीचे कोड दिया, इस सारे कोड को कॉपी करना है। और कॉपी करने में आप आराम से कोई कॉपी कीजिएगा, कोई भी कोड मिस नहीं कीजिएगा, अदरवाइज आपका जो ऐप प्रोजेक्ट है वो एरर दिखाएगा। तो ये रहा हमारा, कॉपी कर दिया मैं और इस लीनियर लेआउट के अंदर में इसको पेस्ट करना है। देखिए जैसे पेस्ट किया, यहाँ बगल में आपको स्क्रीन में दिख रहा है किस तरह लेआउट रेडी हो रहा है। अब चलता हूँ वापस वेबसाइट पर। अब यहाँ बोल रहा है कि आपको कार्ड व्यू लेना है। कार्ड व्यू कहाँ लेना है, यहाँ यहाँ देख रहा है कार्ड व्यू जो लेना है वो लेना है आउट ऑफ लीनियर लेआउट, मतलब कि लीनियर लेआउट जो भी हम लिए थे उससे बाहर। तो ये रहा हमारा लीनियर लेआउट, तो इससे बाहर लेना है और रिलेटिव लेआउट के अंदर लेना है। तो यहाँ पेस्ट किया। अब देखिए यहाँ आता है एरर, तो इसको क्या करना है, इसका क्लास हो गया इंसर्ट करना है, इंपोर्ट करना है, तो अल्ट एंटर, ऑटोमेटिक ये हो जाएगा इंपोर्ट। अब यहाँ देखिए हमारे पास आइकन बनने वाला है इस चीज़ को लेकर, इसलिए हम लोग लिए कार्ड व्यू। चलते हैं वापस वेबसाइट पर। अब यहाँ बोल रहा है कि आप कार्ड व्यू के अंदर में एक आपको रिलेटिव लेआउट लेना पड़ेगा, तो मैंने यहाँ कॉपी किया और सीधा यहाँ पेस्ट कर दिया, काम फिनिश। अब बोल रहा है कि आपको इमेज व्यू लेना है और इमेज व्यू यहाँ कॉपी किया और ये फाइनल है। और यहाँ देखिए दिखा रहा है इसका स्क्रीन की इस तरह आपका स्क्रीन दिखना चाहिए जब सारा कोड ऊपर आप कॉपी पेस्ट कर लोगे तो। तो इसके अंदर में हम लेते हैं, पेस्ट करते हैं और देखिए टू कॉपी वही कोड दिख रहा है, उसी तरह दिख रहा है जिस तरह हमने अभी वेबसाइट में देख रहा हूँ। तो आज का जो वीडियो है हमने अबाउट डायलॉग बॉक्स को बना लिया है। कल के वीडियो में बनाएंगे हम लोग डिस्क्लेमर अबाउट बॉक्स को, ताकि आने वाले इस सीरीज में कंप्लीट आपको एक परफेक्ट ऐप बना के आपको मैं दे सकूं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।